नमस्कार, आप देख रहे हैं icb news. आपको बता दें कि यह जो news है वह Chennai से सामने आ रही है। तमिलनाडु की राजधानी Chennai में 200 लोगों की मौत पर संदेह बना हुआ है। आपको बता दें कि संदेह की वजह कोरोना बताया जा रहा है। कई लोगों का कहना है कि 200 लोगों की मौत कोरोना की वजह से हुई है, लेकिन राज्य सरकार की जो रिपोर्ट तैयार की गई है इनमें इन 200 लोगों का नाम ही नहीं है। इस वजह से सरकार के द्वारा जांच के आदेश दिए गए हैं। कोरोना वायरस का संक्रमण देश भर में लगातार बढ़ता ही जा रहा है। हर रोज हजारों लोग इस खतरनाक वायरस की चपेट में आ रहे हैं, जबकि सैकड़ों लोगों की मौत हो रही है। इस बीच तमिलनाडु की राजधानी Chennai में 200 शवों को लेकर संदेह के हालात बन गए हैं। दावा किया जा रहा है कि इन सबकी मौत कोरोना से हुई है, लेकिन राज्य सरकार की लिस्ट में इनका नाम ही नहीं है, जिससे हड़कंप मच गया है। लॉकडाउन में ढील के बीच देश में कोरोना संक्रमण का प्रकोप थमने का नाम नहीं ले रहा। देश में कोरोना वायरस से संक्रमित लोगों की संख्या दो लाख अस्सी हजार के करीब पहुंच गई है। कुछ राज्यों पर आंकड़ा छुपाने या कम दिखाने का आरोप भी लगा है। इस बीच कोरोना से त्रस्त तमिलनाडु से आई एक खबर ने सभी को संदेह में डाल दिया है, सभी को सोचने पे मजबूर कर दिया है। तमिलनाडु की राजधानी Chennai में 200 शवों को लेकर संदेह के हालात बने हुए हैं। दावा किया जा रहा है कि इन सबकी मौत कोरोना से हुई, लेकिन राज्य सरकार की सूची में इनके नाम ही नहीं है। मामला सामने आने के बाद सरकार ने जांच के आदेश दे दिए हैं। इंडियन एक्सप्रेस ने एक वरिष्ठ अधिकारी के हवाले से लिखा है कि तमिलनाडु सरकार ने कोरोना से हुई मौतों का ऑडिट करने के आदेश दिए हैं। अधिकारी ने यह भी बताया कि ऑडिट करने का आदेश तब दिया गया जब हमने पाया कि कोविड 19 से हुई मौतों का आंकड़ा राज्य के आधिकारिक आंकड़ों में जुड़ा ही नहीं गया। उनके मुताबिक यह अनुमान नगर निगम के रिकॉर्ड के प्रारंभिक रिपोर्ट पर है। यह भी दावा किया जा रहा है कि स्टाफ की कमी के चलते डेटा ठीक से अपडेट नहीं हुए हैं। स्वास्थ्य सचिव बिला राजेश ने इस मामले कहा कि इस सिलसिले में जांच के लिए 9 सदस्यों की कमेटी बनाई गई है। उन्होंने कहा, हमें मौत का डेटा छिपाना नहीं है, हम ऐसा नहीं कर सकते। हम सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों से रिपोर्ट लेकर हर रोज कोरोना से हो रही मौत का सही सही आंकड़ा दे रहे हैं। अब जबकि हमें शिकायत मिली है कि 200 शवों को लेकर सही सही जानकारी नहीं दी गई है, हमने कमेटी बनाकर जांच के आदेश दिए हैं। आपको यह जानकारी दे दें कि तमिलनाडु में बुधवार शाम तक कोरोना से मौत का आंकड़ा 326 पहुंच गया है। इसमें से 260 मौतें अकेले Chennai शहर में हुई है। राज्य में कोरोना के कुल मामलों की संख्या 36,841 हो गई है, जिसमें से सत्तर हजार एक सौ उन्यासी कोरोना के एक्टिव मामले हैं। 19,333 लोगों को इलाज के बाद अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया जा चुका है। देश भर में कोरोना से संक्रमित लोगों की संख्या बुधवार को करीबन दो लाख अस्सी हजार तक पहुंच गई है, जिसमें से एक तिहाई मामले जून के माह के महज 10 दिनों में सामने आए हैं।